नमस्कार इंडिया वोइस पर स्वागेत है आपका मैं हूँ आपके साथ प्रियांका मिश्रा आने वाले लोग सभा चुनाओं को लेकर उत्रखन की रागदीती दिल्चस्प हो चली है बीजेपी जहां दो सीटों पर प्रत्याशियों के नाम पर सस्पेंस बनाए हुए है तो वहीं कॉंग्रेस को अभी भी पांचों सीटों पर प्रत्याशियों के नामों की दरकार है जिसके बाद बीजेपी के लिए जहां पॉड़ी और हरिद्वार सीट कश्मकश वाली सीटे हैं तो वहीं सूत्रों का कहना है कि कॉंग्रेस में तमाम दिगज चुनावी रण में उतरने से इंकार कर चुके हैं जिसके बाद कॉंग्रेस के लिए ये बड़ी चुनोती है कि आखिर किसे मैदान में उतारा जाए कुल मिला कर देखना ये है कि दोनों ही पाठियां सीटों की इस गुथी को कितनी जल्दी सुल्जा पाने में कामयाब को पाती है तो आज बात होगी उत्राखंड की हॉट सीटों कॉंग्रेस की पेंडिंग लिस्ट की लेकिन उससे पहले दिखाते हैं एक रपोर्ट उत्राखंड की पाठो लोक सभा सीटों पारप प्रत्याशियों को लेका भले ही बीजेपी और कॉंग्रेस डिल्ली दरबार में मंधन कर रहे हैं लेकिन इन दलों की उल्जहने कम होती नहीं दिख रही है क्उग्रेस के पास नेताओं की कमी दिख रही है तो भाजपा के पास दावेदारों की लिस्ट इतनी लंबी है कि किसे प्रत्याशी बनाए और किसे नहीं इसको लेकर बीजेपी पशो पेश में हैं वहीं उत्तराखंड की पांचों लोकसभा सीटों पार प्रत्याशियों के चैन को लेका कॉंग्रेस का मन्थ हन दिल्ली में हो रहा है जिसमें कभी भी प्रत्याश्यों के नाम का एलान हो सकता है जबकि भाजपा के लिए हरीद्वार लोकसभा सीट और पौड़ी लोकसभा सीट इस समय हाई प्रोफाइल बनी भी है क्योंकि इन सीटों पर पार्टी के मौझूदा सांसा उतरा खण में पार्टी के बड़े चहरों के रूप में जाने जाते हैं और दोनों पूर्व मुख्यमंत्री भी जा चुके हैं ऐसे में उनकी जगा किसी और को दावेदार बनाना पार्टी को जोखिम भरा भी दिख रहा है लेकिन पार्टी सूत्रों के माने तो इस बार इने दोनों ही सीटों पार पार्टी नए चहरों पार दाव खेलना चाहती है तो वहीं कॉंग्रेसी अभी भी जिताओ और अटिकाओ प्रत्याशी की तलाश में जुटे हैं तो सब मोधी जी की नीतियों से प्रभावित होकर निश्रत्यों से प्रभावित होकर भारती जनता पार्टी में आ रहे हैं और उन सब का खुले जिन से स्वागत करें बुख सबा में जो भी सांसदर हैं जो भी परचासी रहे हैं जिलाध जेक्षों से सबी से वन टो वन बात की और फुरा बैड बैक लेने का काम क्या उससे उन्होंने के द्रिक्रत्यों को भी अवगत कराया और जो परचाशिओं की दावे हैं उनका मिलान जो है सरविगी र अब बहुत से लोग टिकट के लिए अपनी लॉबिक करें, दावेदारी करें, वो उनका नेतिक का दिखारे भी है, लेकिन पार्टी के उंगीदों पर जो खरा होगा उसी को टिकट के लिए। जहां पौड़ी और हरीद्वार सीट पर प्रत्याशियों को लेकर मन्थन कर रही है, तो वहीं कॉंग्रेस पार्टी भी अपने लिए जिताव और टिकटाव प्रत्याशियों की तलाश करने में जो टीवी है। तो वहीं कॉंग्रेस पाचों सीटों पर प्रत्याशियों की खोजबीन में लगी हुई है। प्रत्याशियों की घोशना हो चुकी है। सांसदी के टिकट के लिए लेकिन दो सीटे जिस पर अभी भी कश्मकश बनी हुई है। इस पर क्या लगता है आपको क्या रिपीट नहीं करना है या नई उम्मीद्वारों को लेकर अभी मामला अधर में है। अधर के लिए स्पयुक्त के लिए चुनाव समिटी का है। कि खेट के लिए लेकिन आपको कि देखा पेह लिएपी जारी हो चुकी है। जारी हो चुकी है और उसके मुताबिक इन की चप्रतों की क्लीर रूट की है। और आज भी कोड़ी देर बाद एक बैठा के दिल्ली में के लिए स्राव समेथी के होनी जारी जिसमें और भी नामों पर चर्टा होगी और हादी दिखों पर जो सीटें ताही होगी होगी तो चह सकते कि बहुत जल्दी हाद जल्दा पार्टी की इसकी लिस्ट भी तैयार पूर्व मुख्यमंत्री तीरस सिंग रावस और रमेश पोखरियाल निशंग को रिपीट नहीं किया जा रहा है तो कितनी पुक्ता है ये खबर क्या रिपीट किया जा सकता है तो इसके बात ही बात की जासे है अभी तो देखने वाली बात है नहीं लेकिन उत्राखण में नवीन जी कोई बहुत सीटे तो है नहीं पांच सीटे हैं पांच में से तीन पर घोशना आ जाती है और दो यदि होल्ड की जाती है तो इसके पीछे कुछ तो चल रहा होगा ना आप देख सकते हैं कि तीन सीटे उत्राखण की बिख्लेर हो चुकी है उसको हो चुकता है नहीं तो तीन सीटे शुचिया आती रहेंगी और यह सब क्लिए होता रहेगा तो आप देख से हैं कि ठीके रवेंद्र जी आम आदमी पार्टी की बात करें तो कितनी तैयारी है दूसरी तर्फ भारतीय जनता पार्टी और कॉंग्रेस में जो भी स्थितिया उत्राखण में बनी है उनको लेकर आपका क्या कहना है देखिए प्रिंका जी आम आदमी पार्टी की जहां तक बात है तो मुझे ऐसा लगता है जो अभी तक दिशा निर्देश प्राप्थ हुए हैं उनको देखते हुए ऐसा लगता है कि आम आदमी पार्टी उत्तरा खण में गटबंदन के साथ जाएगी और दूसरी बात यह मैं है जो आपने बीजेपी और कांग्रेस की बात की देखिए भारती जन्ता पार्टी और कांग्रेस को टिकर देगी यह उनका इंतरनल मामला हो सकता है अपना डिसिजन हो सकता है बैरहाल हम यह जुरूर कह सकते हैं कि जो इनके पूर जो वर्तमान में अभी सांसद हैं जो पिछी बार सांसद जीत के आए उन्होंने अपनी निदी तक खर्च नहीं की अगर हम माला राजे लक्षमी शाजी की बात करें जो तेरी से सांसद हैं यह नमीन पेशाजी जी को भी मालूम होगा आपको भी मालूम होगा यह लोग अपने छेतर के लिए अपनी जंता के लिए केंदर द्वारा जो इनको फंड मिला उसको तक खर्च नहीं कर पाए नहीं मांग तो यह क्या करते तो यह कहा जा सकता है कि देखिए मुकोटा जो उत्रा खंड में मिलता रहा है अभी तक हम कह सकते हैं कि तीरी से या और सीटों से भी हमें कुछ ऐसा कोई चेहरा नहीं मिल जिसको विपक्ष भी कह सके कि हाँ इनने जंता के लिए काम किया है यह बात मैं आम आदमी पार्टी के नेता होने के नाते नहीं वरन एक उत्तरा खंडी होने के नाते कह रहा हूं कि जो वरत्मान में पांचों सांसद हैं यह अपनी सांसद निदी तक खर्च नहीं कर पाए नवीज इस पर जवाब देशेगा कितरा और अपनी जोस बाता है अधिन हो इस पर देशिवावत निदा आधना और है ओछ तो अधिर श्रम की बात वह बंदा वह उन्हां है आपको आखड़े दिखाऊ और केवल और केवल सच्छा माने के लिए तरह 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 जो बयानवाजी जाए कॉंग्रेस हो जाए आमाजी पार्टी हो जाए पुरी जो पुर्टी के बनाए का अधर बयान आरे हैं लेकिन नवीन जी नवीन जी नवीन जी रवींद्र जी के सांसद हैं तो सवाई सुनके उसका जवाब देना तो आपका करता भी बनता है दुबारा जाने वाले लोगसबा चुनाओं में जी रवींद्र जी अपनी बात आप पूरी रखें पहले बेखी मेरम मैंने ये बात पहले भी क प्यारी करके आया है विना प्यारी के चैनल पर बाइगा मुझे नियुक्ता आपको सब्सक्राइब और हमारे सब्सक्रा से जूरी बढ़ गी है प्यारी करते हैं नहीं लेकिन रवीन रजी ठीक है चुनाओं में अब जादा समय नहीं है एक माह के भीतर अप्रिल माह में चुनाओं होने होंगे मार्च में हो सकता है ऐलान हो जाए बहुत ही जल्द यदि आप इसकी बात करते हैं तो पांच के पांच सांसर जीते थे जन्ता ने अपना भरोसा जताया था और भारती जन्ता पार्टी के लिए ये जादा बड़ी चुनाओती है जो आप बात कह रहे हैं दूसरी बात यदि मैं आपके गडबंधन पर आती हूं तो आपने काय कि आपको मिलेगी या पांच की पांच की पांच की पांच की पांच की पांच सीट पर आप गडबंधन के साथे तो इसका मतलब आप अपना प्रत्याशी नहीं उतारेंगे देकिन यदी उपर से कोई ऐसा हमें आदेश या निर्देश मिलता है तो हम लड़ने के लिए तयार है तो इसका मतलब आप प्रत्याशी नहीं उतारेंगे वैसे पहले भी जब आपने प्रत्याशी उतारा है तो कुछ आस फायदा आपको हुआ नहीं है मुझे लगता है कि कॉंग्रेस पांच की पांच सीटों पर जब उमिद्वारों का चयन कर रही है कॉंग्रेस को लेकर क्या लगता है आपको अभी तक प्रत्याशीों की नामों का ऐलान हुआ नहीं जब गड़बंदन पर कोई पेच फसा नहीं है सीट शेरिंग का कोई फॉर्मूला नहीं है एक माहा के बाद में चुनाओ होने है कुछी दिरों में चुनाओ की तारीखों का ऐलान हो जाएगा तो फिर इतनी देरी क्यों देखे पिंगा जी जहां तक टिकट वितरन का या नाम सामने आने की बात है तो देखे कांग्रेस निश्ची तोर पर बड़ी पार्टी है जब इतनी बड़ी पार्टी होती है तो कई नाम जाय करते हैं और सबी नामों पर चख्चा होना कि ये रवींद्र जी की तमाम दिगजों ने चुनाव लड़ने से इंकार कर दिया है। कि ये रवींद्र जी क्या लगता है आपको रवींद्र जी जिस योजना की तहत काम चल रहा है। कि मेला है तो चुनाव मेला लिए बहुत खिरियत है उत्राशंट और सजमेनी पुरे देश के विजास के लिए चुनाव बहुत जरूरी होता है। कि ये बहुत खिरियत है और बहुत मन से इसको लट रहे हैं। गर्वंदन कहीं की तेख रही है और जन्ता उस वार्टी लेख रही है। इससे जन्ता का आश्रिवार जिस प्रकार से भाति इंता पार्टी के साथ बना हुआ है। लेकिन आपके सांसर पैसा खर्च नहीं हुए तो फिर विकास पूरा हुआ ही आप कैसे कह सकते है। करली से विकास के संवें हैं कर सब्क कर दोना है। अक पर सब्सक्रा शूला कर दोना है। आपको सांसद निदी मिल रही है, डबल इंजिन की सरकार की आप बात कर रहे हैं, आप चाहें तो जिस तरह से बड़े-बड़े पैकेज़ बार-बार मुख्यमंत्री सौगात लेकर उत्रा खंड के लिए आते हैं, आप उसका पूरा इस्तमाल कर सकते हैं और आपके सांसद सा आपके सांसद निदी कर ना हो तो क्या यह आपस में को रिलेट करती है यह बात? आप लिए पर जिए आप लिए आप और आदी भी सर्च नी चरपाएं और फिर आप यहां पर बैट के बड़े दिए पर बहुता है प्रतियाशी की तलाश तो आपको है लेकिन तमाम दिगज़ इंकार कर चुके हैं किसे लेकर आएंगे अब मैदान में प्रेंका जी आपके पास ख़बर किसमें देदी कि जिगज़ों में चुनाव लगा कि माइने मत निकाली का लिए परक्रिया है च्वैन परक्रिया पार्टी परटेक लोग सबासे तिन तिन नामों को लेके जा रहीं क कई चार हैं काई-पांच लेकर मिनमं तीन लोगों के नामों लेकर उसे serving हो था इंटरनल सरव करकर्टाओं की सुनी जाती है Blok सर ससुना जाता है जिल्लार सर से सुना जाता है PCC सुनता है के जो मेंबर होते वो सुनते हैं हमारे जितने फीडबेक होते उसको ले करके कंड़ेटों का इसली बार का रिकॉर्ड क्या रहा है सारे चीजें देखी जाती है और उसको लेकर पैनल बन चुका है तो जल्दी आपके सामने कंड़ेट पालिटी टिकलर करेगी और हमारे जो ब क्या खर्चा के पास हम किसी पे आपने हम से का लेकिन भाचपा के पास five संसाव थे तो जो है नहीं हूपाई उनके तो संसाव है यहां पर तो अब तक तो कोई ऐसी बार ने कॉंग्रेटी बॉप है तो जिसको भी आदेख करेगी तारे नेता यह कह चुके चुके पालिटी को मजबूत करना देश को मजबूत करना समिड़ करना तो कॉंगरेश को लाना जरूरी है यह कह सकता हूं और जो राष्टवारी लोग हैं जो हिंदुस्तान के इस देश के एक जो आत्मा उसके साथ जो लोग हैं जिस जिन्होंने यह सहुदान बना इस तरह न के रफना की अगर सब कुछ नहीं ठीक है तो आपको नहीं लगता कि आप बेवज़े देरी कर रहे हैं प्रत्याशियों के नामों का एलान को लेकर उत्रक्र में तो सीट शेरिंग को लेकर भी कोई फॉर्मूला नहीं भस आपका आपको क्यों लगता देख्या आचार सहीता लग गई है क्या कोई माना के कि कब कॉंडेट गोसित की जाएं तो आप आपके अंतजार करेंगे कि आचार सहीता का उप्चुनाव में भी आपकी प्रत्याशियों ने पहले सही हार मान ली थी कौन कह रहा हार मान ली थी कितने चुनाव से आप एक चीज बताएं लगपत बुटोला जी उत्रा खड़ में आपकी आपकी पार्टी के निताई कहते नहीं नजर आए थे हम चुनाव नहीं जीत पाएंगे आप प्रेंगा जी आपके पार रिकॉर्ड है उप चुनाव कित अधिके बाट में क्या रही है दिखा देजी दिखाये मुझे रिकॉर्ड है मैं मैं आप तक पहुचवा दूंगी उप नवी जवाद दीजे घर जाएंगे इस पर यह जो आरोप अब लगदासे आपने मंधनात पाके मश्चे आप सई चीजें को एनलाइं दीजें को नही सब्सक्राइब करें दीजें को नहीं है और मौंग्रेश के मैं जितने भी नेचा है सब को लग रहा है सब कहरें कीछे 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 कि भी खड़े होके कोई फाइदा नहीं है इस बार हार ओनी है बिस्ट ना करेंगे तो मैं कह दोंगा अब यह बाजपा के पास कांगरेश की लोग चिछी देते हैं के पास कम चनाव नहीं लगए इनके परदेश का रहा है परवुद परवक्त हैं पूरी मेरी बात को सुन लिए नहीं पूछना चाहरा है आज पर कुछ चिछी दिया है आज पर कोंग्रेश में इसना अगुछते हैं आप अपना देखें जो इतने जिंदन कोंग्रेश में लेते हैं मगरेश के परदेश के लिए नहीं परवक्त हैं और नहीं को आज परदेश कर्ण के लिए यह इसना परदेश करें नहीं आज परदाश को जाते जाते रहें लिए लिए नवीन जी नवीन जी मोका देजीगा लगपजी को अपनी बात पर वक्ता है संथो लिए भात को सुनिये मैं यह आपकी बाते संथ देह रहा हूं करने के लिए इस देश में भाइचारे के दे आज चुनाव महत्व और अपर देश है कि अगर आप कह रहे हैं कि आपके लिए चुनाव इतना महत्रपूर्ण है तो आपको नहीं लगता आपको तैयारी और पहले से शुरू करने चाहिए आचार सही तक इंतजार करने की आवशक्ता है अगरे तो लिए उसे जवाब देए को लेकर कम पूरे तो लगपच जी उसका वैसला पर छोड़े ना अपनी तैयारी कीजे न प्रत्याशी सामने आएंगे तब तो जन्ता आपको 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 तैयारी बूत अफर को होती है करने की जरूरत है कि हमें कमी रह गई मन्थन करने की जरूरत है अभी विधासभा के चुनाओ आपने देखे हैं रास्ट के लिए मैट्ऻ और मैट्फोरौन इसलिए प्लाक के लिए मैं फौरर कलते क्ले मात जरूरर हैור तो कि जो अकंटा है इंदोस्तान का बाइचारा इंदोस्तान में जो पिकास पर देटें उसको एखंड-खंड करेंगे और उसको टोड़ी ठीक है बिल्कुल ठीक है लेकि उसके लिए लगपजी अपने सब्सक्राइब काम करना भी जरुए रवीन जी पांस से के लीजेगा अपनी सांसद निदी आज तक खर्च नहीं की बहुत सी सीटों पर तो आदी भी खर्च नी हुई तो ये बहुत भी शरम की और दुख की बात है मुझे लगता है जनता को ऐसे सांसदों को अब की बार ऐसे चैरों को जरूर मज़ा चार रहें बहुत भाद धनेवाद आप अभी का नवीन जी लगपत बूटरला जी और रवींद्र जी बहुत बहुत धनवाद जुड़ने के लिए तो जिस तरह से उत्तरा खंड में भारतिये जनता पार्टी के दो सीटों पर अभी भी कश्मेश बरकरार है तो वहीं कॉंग्रेस को पांचों प्रत्याशियों की दरकार है अब देखना यह है कि कॉंगरेस कितनी जल्दी अपनी सिक खोच को पूरा करती है क्योंकि जनता के सामने जब प्रत्याशी जाएंगे तब जनता धिसाइड करेगी कि आखियर भारती जनता पाटी हो गौंग्रेस में से किसको चुनना है और किसको सत्ता की चावी फिल्हाल हमारे इस खास कारकर में इतने ही खबरोखले बने रहे हैं इंडिया वोईस के साथ मुझे दीजिए इजासत नमस्कार